वश्वानimento 5665 अब अज हम लोगे नॉन Sultan cannot बना शुरू करते हैं लNews नॉन के बाद एक टे तो हम गत्र useless थे कि इ надо ऐस तो हम सुन्हें अपित खीफ सिंटेब्स को के भूए भषम वे इन तरह से यह बारे में कुछ अइश्रा बताता है और यह जो है एजेक्टिव्स है ठीक है परसन, एनिमल्स, प्लेसेज और थिंग्स, बिसकली जो नाउन्स हैं, उनके बारे में कुछ एडिशनल इंफरमेशन देते हैं, कुछ ज्यादा बताते हैं हमें उसके बारे में, अब नॉर्मली जो एजेक्टिब्स होते हैं, वो ठीक नाउन के पहले आते हैं, जैसे कि he is an old man तो यहाँ पर पहले old adjective आ गया, फिर man जिस नाउन को यह qualify कर रहा है, वो नाउन आया, लेकिन कभी-कभी जो है, adjective नाउन के बाद भी आ सकता है, जैसे कि the man is old, तो यहाँ पर man जो है नाउन है, और वो पहले आ गया, और इस वो qualify करने वाला adjective जो है old यह बाद में आया है, तो उसको जो है आपको, circle करना है, जैसे कि the woman is happy to get back the purse, यहाँ पर जो नाउन आचली दो है, woman भी है, और purse भी है, लेकिन यह happy जो है वो आपका adjective हो गया, और यह describe किसको कर रहा है, तो यह जो है, woman को describe कर रहा है, right, it is describing the woman, the man is carrying a heavy box, यहाँ पर heavy जो है वो adjective है, and it is describing the noun box, तो वीड sentences में भी जो है, इसी तरह से आप जो है, adjective को underline कर येगा, और जिस noun को वो डिस्क्राइब कर रहा है, उसे आप circle कर दीजिएगा, okay, great, जो जो आप adjective को तो आप मोटा मोटी पहचान गे, right, अब आगे हम लोग जो है, adjective के types के बारे में बात करते हैं, adjective के जो है, और आपर six types द objectives, okay, adjective of quality, जो कि of course, किसी noun के kind के बारे में बताता है कि कैसा है, वो quantity वाला हो गया, तो आपको noun के quantity के बारे में बताएगा, और number वाला हो गया, तो फिर वो number बताएगा noun का, demonstrative जो है, वो point out करता है noun को, and जो से this, that, those, these, it, वगेरा सब ये demonstrative adjectives हो जाते है, interrogative adjectives जो है, वो question पूछने के sense में यूज होते हैं, और possessive adjectives जो है, वो position दिखाने के case में, अबस पहले हम जो है, adjective of quality से शुरू करते हैं, तो जी से कि this is a story book, में तो वी जो गोड डांस हो, तो यहाँ पर जो, this is a story book जो आप कहते हो, तो यहाँ पर story जो हो क्या बताता है, कि किस तरीके की book है यह, good dancer, वो बताता है कि किस तरीके की dancer है, वो, good की जापर classical आता, hip hop आता, तो भी बड़ाबर बत थी, तो यहाँ पर story और good, यह adjectives है, जो कि हमें जो है, book और dancer के बाड़े में बताते हैं, और story जो हो हम बताता है, किस तरीके की book है, किस kind की book है, good जो है, वो भी में बताता ह किस तरह की dancer mytho है, तो यह जो है, adjectives of quality हो गए, adjective of quality जो है, वो हमें बताता है, कि जो nature, या जो type है, किसी person का, think का, या animal का, वो बताता है हमें, तो basically, what kind of, को answer करने वाला, जो question, जो response होगा, जो detail, description होगा, वो आपका adjective of quality में आएगा, जो कि I have a small bag, तो यहाँ पर small क्या हो गया adjective of quality, यह मैं बताता है, what kind of bag is this, this is a small bag, I have a leather bag, that again is adjective of quality, leather will be, so big, large, okay, strong, weak, यह साधी जो है आपके adjective of quality हो जाएंगे, तो आपको यहाँ पर adjective of quality को underline करना है, जिसे की beautiful, big, great, honest, well I have done four for you, आपको के करना है, तो you have to complete the remaining four, so pause the video here, and underline the remaining of, remaining of, you know, the adjectives of quality, okay, great, अब आगे आपको क्या करना है, कि इसी से जो जो भी activity है, कि आपको जो है adjective of quality दी हुई है, और आपको इन blanks को जो है, उससे फिल करना है, so this will give you, you know, like further understanding of this adjective of quality, तो जिसे की, we did not go to school yesterday, since it was, uh, rainy day, यह चलने वाला है, यहाँ और रेनी जो है, वो adjective of quality होगे, जो कि हमने यहाँ पर यूज किया है, the woodcutter was an, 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 an honest man, okay, so मैं, इसी तरीकर से आपको जो है, remaining six to six हो complete करना है, तो, well, pause the video here for a while, and then, complete the remaining six, चलिए, अब adjective of quality हो गई, तो हम adjective of quantity के बारे में बात करते हैं, अब से देखो, my teacher gave me some homework for Sunday, या फिर I have enough time to complete the work, तो यहाँ पर जो है, some हो या enough हो, यह दोनों जो है, आपको quantity के बारे में बताता है, पहला some homework जो है, यह आपको quantity of homework बताता है, enough time तो यह आपको time की quantity को बताता है, तो यह जो है, क्या हो गए, यह adjectives of quantity हो गए, जो कि आपको किसी चीज़ की मात्रा के बारे में बताते है, quantity मतलब मात्रा, तो जो कि some, enough, much, जो कि how much वाले question को answer करते है, युसी तरफ adjectives of number हो गए, जो कि all the students were present in the class, they will return after two weeks, तो यहाँ पर all या फिर two जो है, यह आपको number के बा बता रहा है, two जो है, वो आपको number of weeks बता रहा है, तो इस तरह के जो adjectives होते है, इन्हें हम adjective of number कहते है, और adjective of number जो हो basically how many वाले question का answer provide करेंगे आपको, अब adjectives यसे की second, fourth, fifth, यह भी adjectives of numbers ही है, इन्हें ordinal adjectives कहा जाता है, जो कि आपको जो है, चीजों की order के बारे में बताते ह है, ठीक है, he is the first person in the queue, he is the third person in the queue, तो यहाँ पर जो है, यह जो first, यह third, जो है, this is the adjective of number, this is ordinal adjective, दुसी तरह कुछ ऐसे adjectives है, जो कि adjective of quantity और adjective of number, दो नो हो सकते है, depending on the type of use, जो है कि I have enough work for the day, and I have read enough stories over the weekend, तो यहाँ पर एन्हें पर एन्हें स्टोरीज जो है, यह आपको जो ह वाल्यूम के बारे में, quantity के बारे में, बता रहा है, और enough stories जो है, जो है, तो कि इस्टोरी आप तोल के नहीं पढ़ते है, वो तो आप गिन के पढ़ते है, enough stories जो है, यह आपको number के बारे में, बता रहा है, तो same enough है, लेगिन depending on the use, यह जो है, इसका sense जो है change हो रहा है, quantity, adjective of quantity भी हो जाता है यह, और कहीं पर adjective of number भी हो जाता है, I have enough rice to feed the entire village, and I have enough, you know, like rupees to pay my loans, अलग अलग सीन हो गया, और वे कुछ एग्जांपल, जिसे कि some, some people want to meet you, adjective of number, some money, the money जो है वो देखो, आप क्वांटिटी के सेंस में आता है, rupees जो है, वो countable है, drank all the water in the jug, यह जो है, अपक quantity हो गया, all the cows, of course, countable है, तो all की बात करो आप, यह फिर some की बात करो आप, यह फिर आप जो है, enough की बात करो, तो यह जो है, adjective of quantity है, यह adjective of number है, यह इस चीज़ पर depend करेगा, कि जो qualifying noun है, वो noun countable है, यह फिर uncountable है, जैसे work, यह uncountable है, stories, यह countable है, right, तो depending on the number of noun, sorry, type of noun, countable or uncountable ये enough, some, all, ये सब जो है, number of, sorry, adjective of number or adjective of quantity हो सकते है, अच बाद कुछ से भी, adjectives of quantity and number है, जिर जिर जा कि आईडिया सेम होता है, लेकिन ऐख नूस यूज इलग होता है, जिर जिसे कि लिटल and few, little or few, same idea है, जो है थोड़ा सा, right, I have little time, I have few friends, मेरे पास थोड़ा सा time है, मेरे प लेकिने लिटति जो है वो प्रफ्वांटिटी के तोर पर उनकाइबल के साथ यूठ यॉटता है और अर फ्रिण हो पर आघेक्टिम आ रहा है , ज eldest hearlिफल टाइब के साथ यू लिटल टाइब अ हल्ल ए तोरो है या फिर a few people, a few chairs, तो यहां पर देख रहे हो ना, इसमें uncountable आ रहा है non, इसमें few के साथ countable non-use हो रहा है, same goes with much and many, much जो है वो uncountable के साथ जाएगा, many जो है वो countable के साथ जाएगा, और many जो है वो आपका adjective of number हो गया, और much जो है वो adjective of quantity हो गया, जैसे कि he received, he gave me much help, he wasn't of much help, I have so much work to do, तो यहां पर जो है, much जो है वो uncountable को qualify कर रहा है, जबकि many जो है वो countable के साथ use होगा, many girls, many books, many friends, many enemies, whichever is your choice, जो चलिए आप जो है इन adjectives को भी समझ गए, जो कि quantity और, sorry, आजो कि number और quantity दोनों के लिए use होते है, आपको क्या करना है, activity D और E को complete करना है, पहले वाले में आपको correct word को fill करना है, for this you have to go through, pain, uncountable है, तो a little आएगा इसके साथ, I have too much homework for today, we need more hours, right, so we need a few more hours, तो आपको few आजाएगा, अब जो आपको लास्ट वाला खुद से सोच लेना है, आप, वैसे happy है ती या uncountable है, तो the baby was much happier now, so you can use a positive video here and complete this, great, अब जो आपको क्या करना है, कि underline करना है, adjective of quantity को, और adjective of number को आपको circle करना है, so like, Manish goes to his art class five days a week, तो five days, तो five क्या हो गया, adjective of number हो गया, many students were absent yesterday, तो यह भी adjective of number हो जाएगा, there was one mistake in my test notebook, यह जो adjective of number हो जाएगा, 12, please give me some water, I am thirsty, तो यह जो है, uncountable, यह जो है, uncountable है water, और सम का यूज जो है वहापर वो एड़िक्टिव of quantity के तॉर पर हो हो है, तो आप अप अडरलाइन कर देचाएगा, इस तरह से, जहापर adjective of number हो है, उसे circle करिएगा, जहापर adjective of quantity है, उसको आपको underline करना है, तो, well, you can pause the video here, and complete the rest of the activities, for, I mean, rest of the, you know, like sentences in E, great, अब आगे हम बात करते है, demonstrative adjectives के, जिसे के, this bike is Rahul's, यह फिर, I can see that mango tree, right, तो यहापर, इस जो हो बताता है, कौन सी bike है, that mango tree, यह बताता है, किस mango tree के हम बात कर रहे है, तो यह जो है, demonstrative है, यह आपको बताते है, है, this यह बताता है, किस bike की बात हो रही है, किस tree की चर्चा हो रही है, यह point out करता है, ठीक है, तो इस तरह से यह, demonstrative adjectives कहलाते है, demonstrative मतलब होगा, जो point out करता है, तो यह, this, that, these, those, such, ठीक है, तो यह सब जो है, demonstrative adjective के तोर पर यूज होते है, अब इसमें कुछ rules है, जिस और this ऐसी चीजो को point out करने में, यूज होते है, जो कि pass में है, that और दोज जो है, वो डूर की चीजो को point out करने में, यूज होते है, this और that जो है, वो singular के साथ यूज होते है, और these and those hätten, औरые these and those प्लॉर्रल नावन्स के यहां पर लेकिन क्या है कि आपका पहले जो है फिर आपका वर्व आ गया फिर जो है नाउन आए इस तरह से यह इमेडियेटली जो है qualifying नाउन के साथ जो है यूज होगा यह फिर इसे थोड़ा अलग भी हट सकता है आपको यहां पर क्या करना है फिर दिमेंस्ट्रेटिव एजेक्टिव को अंडरलाइन करना है जिसे कि वो गेव यू इस बुक तो इस जो है वो दिमेंस्ट्रेटिव एजेक्टिव हो गया तो यहां पर जो वर्ट्स दिये है प्रिंटेड में इनको प्लूरल फॉर्म में चे लोहन वांट दोज पैंस तो डाट का प्लॉरल दोज हो जाता है और पैंक का प्लॉरल तो एस लग गया लास्ट में तो वैसे आपके जो है जो रिमेनिंग सेंटेंसेस हैं उनको जो है आपको प्लॉरल फॉर्म में चेंज करना है जैसे शच ब्यूटिफुल पिक्चर तो इसका प्रोड जाएगा तो इसको प्रोड जाएगा तो चलिए आप इसको जहां चेंज करिएगा तो पॉस्ट करिए वीडियो को और पूरा कर लिजिए फिर फट फट अब एच वालिम आपको क्या करना है कि जो बोल्ड में जो प्रिंटेड है वर्ट्स इनको सिंगुलर फॉर्म में चेंज करना है तो जीसे की पहले वाले में आपको करके दिखाता हूं बाकि आप कर लिजिएगा आई वांट दोज का सिंगुलर होता है और उसके बाद यह जो सेंटेंसे से हैं ब्लैंक्स जो है इनमें आप जो है जो ऑप्शन से हैं वो फिल करिएगा में लिए आपको सिंगुलर को कंसिडर करना है जिसके इस गार्डन इस और यूजर फॉर्म में है इसलिए सिंगुलर फॉर मायेगा बट्वाइट इनमाय चुछ से गा डाट नहीं आएगा दो जायेका वेल रमीनिग टेंट को आप कर लिचेगा तो पॉच्कर देट पूरा पूरा कर लीचे यह अ ग्रेट अब आगे बात करते हैं हम इंट्रोगेटिव एजेक्टिब्स की जिसे की वाट एनिमल इस्ट पूछ रहे हैं और चुकि वाट पूछ रहे हैं इसलिए इंट्रोगेटिव एजेक्टिब्स कहते हैं तो वाट वूज वीच यह समझो है आपके इंट्रोगेटिव एजेक्टिब्स के एक्जाम्पल्स हो गए दुझे तरफ पजेसिव एजेक्टिब्स की बात करो अगर तो यह जो है जैसे कि इसने से को देखो तो यहापर माई क्या बताता है किसकी बुक है यह जो है पजेसिन बताते है तो इस तरह के एजेक्टिब्स जो की पजेसिन या बिलॉंगिं को डिस्क्राइब करते हैं उन्हें हम पजेसिब एजेक्टिब्स कहते हैं तो जो कि हूज वाले questions को answer करेंगे तो his, her, our, your यह समझा है पजिसिम में आ जाएगा अब यहां पर आपको क्या करना है कि interrogative adjective को जो है underline करना है और possessive adjectives जो है उन्हें जो है आपको circle करना है जैसे कि children open page 15 of your English book और यहां पर आपको जो है इस पूरे के पूरे स्टोरी को आपको पढ़ना है और इसमें जो adjectives है उनको आपको जो है पिक करना है तो आपको जो है इस पूरे के पूरे करना है और उनका टाइप बताना है तिसके लिए आपको नोटबुक का यूज करना होगा ठीक है तो एक जो है यह यह जो है आपका अपका नंबर हो गया यह एक्टिव बटए तो इस तरीके से जो है यह राम सेट योर मैजेस्टी तो एक नबर पजेशन इस तरह से जो है आपको कंचिनू करना है सभी एक्टिव को जो है अंडर्लाइन करके जो है नोट बुक में लिख लेना है और पांसा अजेक्टिव ताइप है ये आपको बताना है तो एक एट पर जुए पर जो है फो पास अज जो है पुच ऐसी डिस्रिप्शन को इंडिकेट करने बाला बताने बाला जो आजेक्टिव होगा वो इधर आपको नाट रिया धूए है रहा जो चो यह शो दालना है तो इसे की full of happiness तो क्या हो गया एपी फुल आफ कलर तो colorful तो इस तरह से जो है इसको पूरा करिएगा और इसी के साथ जो है कहानी पूरी होती है आगे जो है आगे जो है आगे जो है जो है डिग्री ओफ कमपेरिजन की बात करेंगे जो है बज़ेदार होगा वो तो मिलते हैं के लेशन के साथ बाबाई